प्रिय मित्रों, आपका अपने चैनल G.S. Yukti पर हार्दिक स्वागत है। आज हम लोग सविनय अवज्ञा आंदोलन के संबंध में अध्ययन करेंगे। मित्रों, सविनय अवज्ञा आंदोलन के अंतर्गत हम निम्न डायमेंशंस को देखेंगे, जैसे सविनय अवज्ञा आंदोलन क्या है, सविनय अवज्ञा आंदोलन कब हुआ था, सविनय अवज्ञा आंदोलन के क्या कारण थे और सविनय अवज्ञा आंदोलन की असफलता के क्या कारण थे। मित्रों, सविनय अवज्ञा आंदोलन का अर्थ है राज्य द्वारा जारी किसी कानून का विनम्रतापूर्वक विरोध या अंग्रेजों के अत्याचारी कानूनों का विनम्रतापूर्वक उल्लंघन। इसका प्रारंभ 5 अप्रैल 1930 को हुआ था और यह आंदोलन निम्न कारणों से हुआ था। पहला कारण है ब्रिटिश सरकार द्वारा नेहरू रिपोर्ट, जो कि 1928 में प्रस्तुत की गई थी, को लागू न करना, उन्नीस सौ उनतीस तीस की आर्थिक मंदी का दौर। अब मित्रों, इस बात को कैसे याद रखेंगे? तो मित्रों, इसको याद रखने के लिए ये समझना है कि गांधी जी अंग्रेज़ों से जब खफा हो गए तो उन्होंने एक सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करने का निश्चय लिया, निश्चय किया और इसके लिए उन्होंने अपने अनुयायियों से कहा, साथ आओ, कहा साथ आओ। तो मित्रों, उसके अनुयायी साथ आने लगे। यह सुनकर उनके जो गांधी जी के गुजरात के अनुयायी थे, उन, उन्होंने गुजरात के अनुयायी जो थे वो उनके दिमाग की बत्ती जल गई और वो भी साथ आ गए। साथ ही यूपी के जो अनुयायी थे वो भी ठाट से गांधी जी के साथ हो चले। यह देखकर अंग्रेज़ों के पसीने छूट गए और अंग्रेज़ों ने गांधी जी को कहा कि गांधी जी आप तीस मार खा हैं। इस तरह से मित्रों, अगर ध्यान से देखें तो यहाँ मित्रों ये एक लिखा हुआ है तो ये एक यहाँ लिख लेते हैं और ये मित्रों उल्टा दो के जैसा है तो यहाँ दो लिख लेते हैं। इसके बाद मित्रों तीस से हमारा तात्पर्य है 1930 और मित्रों इसके लिए उन्होंने एक मार्च किया था। इस आंदोलन को शुरू करने से पहले उन्होंने दांडी मार्च किया था और यहाँ मित्रों तीस लिखा है, तीस से 1930। इस तरह से 12 मार्च 1930 को दांडी मार्च शुरू किया। उसके बाद गुजरात से उनके अनुयायी थे बत्ती, जिनकी बत्ती जल गई थी दिमाग की, तो बत्ती से बत्तीस। तो मित्रों गुजरात से बत्तीस अनुयायी थे गांधी जी के, जो गुजरात से आते हैं। और यूपी के लोग ठाठ से गांधी जी के साथ चले थे, यूपी के जो अनुयायी थे, तो यूपी के अनुयायी ठाठ से आठ आठ थे। इस तरह से मित्रों, और उन्होंने एक चीज़ और कहा था अपने अनुयायियों से कि साथ आओ। तो मित्रों सात से सात से सात और आओ से आठ, इस तरह से गांधी जी ने अपने अठहत्तर अनुयायियों को ले करके, जिसमें से बत्तीस गुजराती और आठ यूपी से थे, को लेकर के दांडी मार्च 12 मार्च 1930 को प्रारंभ किया। इसके साथ ही मित्रों, जब इन्होंने यह आंदोलन गांधी जी ने प्रारंभ किया तो मित्रों जो भारतीय लोग थे उन्होंने कहा गांधी जी से कि आप आप जो है बहुत अच्छे हैं और मैं आपके साथ हूँ। गांधी जी से कहा कि आप बहुत अच्छे हैं, आप बहुत अच्छे हैं और मैं आपके साथ हूँ। और इस तरह से सविनय अवज्ञा आंदोलन में पूरा भारत गांधी जी के साथ हो चला। इस तरह से मित्रों अगर ध्यान से देखें तो आप से अप्रैल और अच्छे से छः छः अप्रैल 1930 को सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ हुआ। चलिए मित्रों, एक कारण और था सविनय अवज्ञा आंदोलन के शुरुआत होने का, वह था ब्रिटिश सरकार की कठोर नीतियाँ, जिसमें साइमन कमीशन का विरोध था, भीषण लाठीचार्ज था, क्रांतिकारियों को कठोर दंड था। जैसा कि हम जानते हैं कि साइमन कमीशन में एक भी, जो 1927 को आया था, साइमन कमीशन में एक भी भारतीय नहीं थे, सारे के सारे अश्वेत श्वेत थे, यानी कि अंग्रेज़ थे, इसलिए इसका विरोध हुआ था। इसमें भीषण लाठीचार्ज हुई थी। मित्रों नेक्स्ट देखते हैं। इसके बाद मित्रों थोड़ा सा डिटेल से सविनय अवज्ञा आंदोलन को समझते हैं। असहयोग आंदोलन के पश्चात भी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का संघर्ष चलता रहा और 1930 ईस्वी तक कांग्रेस ने भारत की स्वतंत्रता के लिए सरकार से कई मांगे की, लेकिन कांग्रेस की सभी मांगें सरकार द्वारा ठुकरा दी जाती थी। जनता के मन में यह बात घर कर गई थी कि सरकार को कुछ करने के लिए मजबूर किया ही जाना चाहिए। ब्रिटिश सरकार ने नेहरू रिपोर्ट को भी अस्वीकार कर भारतीयों को क्रुद्ध कर दिया था।
अंततः 1930 ईस्वी में कांग्रेस की कार्यकारिणी ने महात्मा गांधी को सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाने का अधिकार प्रदान किया। सविनय अवज्ञा आंदोलन civil disobedience movement की शुरुआत नमक कानून के उल्लंघन से हुई थी। मित्रों, जब गांधी जी साबरमती से दांडी नामक स्थान तक जाते हैं तो दांडी नामक स्थान पर नमक कानून का उल्लंघन करते हैं। तो मित्रों, चलिए आगे देखते हैं। उन्होंने समुद्र तट की एक गांव दांडी, जो कि गुजरात में है, जाकर नमक कानून को तोड़ा। सारा देश जाग उठा। हर आदमी गांधी जी के नेतृत्व की राह देख रहा था। मार्च 1930 से महात्मा गांधी के नेतृत्व में राष्ट्रीय आंदोलन ने एक नई दिशा अख्तियार की, जिसकी शुरुआत सविनय अवज्ञा आंदोलन और दांडी मार्च से हुई। इस प्रकार एक महान आंदोलन प्रारंभ हुआ, जिसकी प्रतिक्रिया के रूप में सरकार की दमनकारी चक्र भी तेजी से चला। तो मित्रों, इस सविनय अवज्ञा आंदोलन को जो कि दांडी मार्च से शुरू होता है, दांडी मार्च होता है पहले, उसके बाद सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू होता है। तो इस आंदोलन को अंग्रेज़ों ने बहुत ही निर्दयतापूर्वक इसका दमन किया था। सरकार ने नमक पर आबकारी कर कस्टम ड्यूटी लगा दिया, जिससे उसके खजाने में बहुत अधिक इजाफा होने लगा। और तो और सरकार के पास नमक बनाने का एकाधिकार भी था। गांधी जी का ध्येय था नमक कर पर जोरदार वार करना और इस अनावश्यक कानून को ध्वस्त कर देना। 2 मार्च 1930 को गांधी जी ने नए वायसराय लॉर्ड इरविन को ब्रिटिश राज में भारत की खेदजनक दशा के बारे में एक लंबा पत्र भी लिखा, पर उन्हें उस पत्र का कोई जवाब नहीं मिला। तो मित्रों, इस तरह से गांधी जी ने बहुत प्रयास किया, लेकिन अंग्रेज लोग गांधी जी की बात को नहीं मानते हैं। थोड़ा सा और मित्रों डिटेल्स अगर देखें तो फरवरी 1922 में गांधी जी ने असहयोग आंदोलन वापस लेने का फैसला कर लिया। उनको लगता था कि आंदोलन हिंसक होता जा रहा है और सत्याग्रहियों को व्यापक प्रशिक्षण की ज़रूरत है। दरअसल असहयोग आंदोलन में चौरी चौरा कांड हो गया था, जिसकी वजह से कुछ हिंसा हो गई थी। 22 पुलिसकर्मियों को जिंदा जला दिया गया था। ये तमाम घटनाएं इस तरह से कुछ घट, एक घटना घटी थी चौरी चौरा वाली। उसी के बाद से महात्मा गांधी को लगा कि असहयोग आंदोलन को वापस ले लेना चाहिए। कांग्रेस के कुछ नेता इस तरह के जनसंघर्षों से थक चुके थे। वे 1919 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के तहत गठित की गई प्रांतीय परिषदों के चुनाव में हिस्सा लेना चाहते थे। उनको लगता था कि परिषदों में रहते हुए ब्रिटिश नीतियों का विरोध करना, सुधारों की वकालत करना और यह दिखाना भी महत्वपूर्ण है कि ये परिषदें लोकतांत्रिक संस्था नहीं है। सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने परिषद राजनीति में वापस लौटने के लिए कांग्रेस के भीतर ही स्वराज पार्टी का गठन कर डाला। जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस जैसे युवा नेता ज़्यादा उग्र जनांदोलन और पूर्ण स्वतंत्रता के लिए दबाव बनाते बनाए हुए थे। तो मित्रों, ये खास बात थी जिसमें से जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस जैसे युवा नेता थे और उग्र थे। तो ये लोग पूर्ण स्वतंत्रता की मांग कर रहे थे। जैसा कि सी आर दास और मोतीलाल नेहरू जी ने स्वराज पार्टी का भी गठन कर डाला था कांग्रेस के भीतर में ही। मित्रों, शॉर्ट में अगर कहें तो इसकी शुरुआत उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन से हुई। सविनय अवज्ञा आंदोलन का अधिकार दे दे दिया जाता है। दरअसल गांधी जी की जब कोई बात अंग्रेज नहीं मानते हैं, अंग्रेज गांधी जी का तो सम्मान करते हैं लेकिन भारतीयों का नहीं करते, तो गांधी जी अंग्रेजों से कहते हैं कि ला और ला और। तो अंग्रेज लोग कहते हैं कि जितना दिया है बस उतना ही देंगे और नहीं देंगे और उनकी बात को नहीं सुनते। दरअसल गांधी जी ला और कहकर ग्यारह सूत्री मांग जो उनकी थी उसको मनवाना चाहते थे कि मेरी ग्यारह सूत्री मांग को मुझे और दे दो, यानी ला और। तो अंग्रेज़ों से जब उन्होंने कहा लाहौर तो अंग्रेज़ लोग नहीं सुने। इस तरह से आप याद रख सकते हैं कि लाहौर में गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन का अधिकार प्राप्त कर लिया था। 30 जनवरी 1930 को गांधी जी ने अपने पत्र young India young India Gandhi ji का एक पत्र था मित्रों, में ब्रिटिश सरकार के समक्ष ग्यारह सूत्री मांगे रखी और ये जनता के हितों की मांग थी, ग्यारह सूत्री जो ये मांग थी। मित्रों क्या क्या कारण थे, जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ इसमें क्या क्या कारण थे। जैसे क्रूर दमन की नीति थी, जैसे सामाजिक क्रांतिकारियों की गिरफ्तारी का विरोध हो रहा था कि जो सामाजिक क्रांतिकारी हैं, जो हिंसक नहीं हैं, उनको ना गिरफ्तार किया जाए। और कांग्रेस में युवा नेतृत्व था, जैसे जवाहरलाल नेहरू कह रहे थे कि पूर्ण स्वराज हमें मिलना चाहिए, पूर्ण स्वराज के की मांग कर रहे थे। मांग या डोमिनियन स्टेट की स्टेट की या मांग या डोमिनियन स्थिति की विफलता है, जो डोमिनियन स्टेट की मांग कर रहे थे कि भारत को अधिराज्य बना दिया जाए। इसके बाद 1928 की नेहरू रिपोर्ट पर अंग्रेजों ने विचार नहीं किया था। साइमन कमीशन का गठन हुआ। इन वजहों से सविनय अवज्ञा आंदोलन हुआ। मित्रों, अब शुरू होता है दांडी यात्रा। 6 मार्च 1930 गांधी जी ने वायसराय लॉर्ड इरविन को पत्र लिखा, ग्यारह सूत्री मांगे मानी जाए, लेकिन उन्होंने नहीं माना। 12 मार्च 1930 गांधी जी ने साबरमती आश्रम से नवसारी जिले में स्थित दांडी तक पैदल यात्रा प्रारंभ की। तो मित्रों, जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ कि गांधी जी ने अपने अनुयायियों से कहा था, साथ आओ, और जब उन्होंने कहा था साथ आओ तो उनके अनुयायियों के अनुयायियों में जो उनके गुजरात के अनुयायी थे उनके दिमाग की बत्ती जल गई थी।
जो गुजरात के अनुयायी थे, उनके दिमाग की बत्ती जल गई थी और यूपी के जो उनके अनुयायी थे, वो ठाठ से उनके साथ आए। तो मित्रों, इस तरह से आप समझ सकते हैं कि सा से सात और आओ से, आओ में आ से आठ, इस तरह से अठहत्तर अनुयायियों को उन्होंने लिया था, जिसमें से गुजरात के अनुयायियों की बत्ती जल गई थी, बत्तीस से बत्तीस, तो गुजरात के बत्तीस अनुयायी थे, जबकि उत्तर प्रदेश के मित्रों ठाठ से आठ अनुयायी थे। 6 मार्च 1930 गांधी जी ने वायसराय लॉर्ड इरविन को पत्र लिखा, ग्यारह सूत्री मांगे मानी जाए, ये उनका कहना था। 12 मार्च 1930 गांधी जी ने साबरमती आश्रम से नवसारी जिले में स्थित दांडी तक पैदल यात्रा प्रारंभ की। अठहत्तर अनुयायियों गुजरात के बत्तीस और उत्तर प्रदेश के आठ के साथ 24 दिन 24 मील की यात्रा समाप्त। इस तरह से दांडी यात्रा समाप्त हो जाती है। मित्रों, सविनय अवज्ञा आंदोलन दो चरणों में संपन्न हुआ था। प्रथम चरण अप्रैल 1930 से मार्च 1931 तक इकतीस तक था, जिसमें गांधी इरविन समझौता हुआ 5 मार्च 1931 को, और गोल मेज सम्मेलन होता है 1930 से 32 तक। 1930 में पहला गोल मेज सम्मेलन होता है, 31 में दूसरा और 32 में तीसरा। मित्रों, इसे ऐसे याद रख सकते हैं कि पहला तो पहले से एक से पहले आता है जीरो तो 1930 में हुआ, दूसरा यानी दो से पहले आता है एक तो 1931 में हुआ था, तीसरा यानी तीन, तीन से पहले आता है दो तो 1932 में हुआ था। इस तरह से 1930, 1931, 1932 में क्रमशः प्रथम, द्वितीय एवं तृतीय गोल में सम्मेलन संपन्न हुए। इसके बाद मित्रों अगर हम और बात करें तो द्वितीय चरण जनवरी 1932 से 1934 तक, तक चलता है, जिसमें मैकडोनाल्ड का सांप्रदायिक पंचायत सम्मिलित था और गांधी जी का अनशन एवं पूना समझौता था। दांडी यात्रा मित्रों, इसमें गांधी जी का कुछ कथन था। गांधी जी का कहना था, शक्ति के विरुद्ध अधिकार की इस लड़ाई में मैं विश्व की सहानुभूति चाहता हूँ। ये विश्व से अपील कर रहे थे कि पूरा विश्व इनको, इनके साथ हो, इनके साथ सिंपैथी रखे, सहानुभूति रखे। इस पैदल यात्रा में अमेरिकी पत्रकार वेब मिलर भी सम्मिलित था। मित्रों, नमक सत्याग्रह क्या है, आइए देखते हैं। 6 अप्रैल 1930 को गांधी जी ने नमक कानून तोड़कर सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत की। इसी को नमक सत्याग्रह भी कहते हैं।
हम मित्रों अब्बा अब्बास तैयब जी के बारे में अध्ययन करते हैं। पाँच मई 1930 को गांधी जी को गिरफ्तार कर पूना की यरवदा जेल में बंद कर दिया गया। योजना थी धरसना गुजरात की नमक फैक्ट्री को लूटकर नमक जनता में बांट देना। इनकी गिरफ्तारी के बाद आंदोलन का नेतृत्व अब्बास तैयब जी ने संभाल लिया था। जब गांधी जी गिरफ्तार हुए तो सविनय अवज्ञा आंदोलन का नेतृत्व अब्बास तैयब जी ने संभाल लिया था। अब मित्रों, इसके विस्तार की अगर हम बात करें तो इसका विस्तार कहाँ कहाँ तक होता है, चलिए देखते हैं। सविनय अवज्ञा आंदोलन, इसका विस्तार भारत के अन्य क्षेत्रों पर भी हुआ। पश्चिमोत्तर भारत पश्चिमोत्तर भारत में नेतृत्व खान अब्दुल गफ्फार खान जी कह रहे कर रहे थे, जिनको सीमांत गांधी या सीमा के गांधी इस उपनाम से भी ये जाने जाते हैं। उत्मजाली उत्मजाली गांव में अहिंसक आंदोलनकारियों को मिलाकर दल बनाया खुदाई खिदमतगार। तो मित्रों, ध्यान रखना है कि खुदाई खिदमतगार जो दल था वो खान अब खान अब्दुल गफ्फार खान जी का था। लाल वर्दी पहनते थे आंदोलनकर्मी और इसीलिए ऐसे आंदोलन को लाल कुर्ती आंदोलन भी कहा गया। कुछ अन्य महत्वपूर्ण बातों को देखते हैं। इस दल ने पेशावर पर अधिकार कर लिया। ब्रिटिश सेना ने अठारहवीं गढ़वाल रेजिमेंट को इसका दमन करने के लिए भेजा। चंद्र सिंह गढ़वाली ने निहत्थी भीड़ पर गोली चलाने से इनकार कर दिया। परिणाम ये हुआ कि ये रेजिमेंट समाप्त कर दी गई। मित्रों, कुछ और बातें देखते हैं। जैसे एक बहुत ही महत्वपूर्ण महिला का नाम लिया जाता है गैडिनलियो। गैडिनलियो को भी गिरफ्तार कर आजीवन कारावास की सजा दी गई। सर्वाधिक समय तक जेल में रहने वाली पहली महिला है। गोलमेज सम्मेलन की बात करें मित्रों तो 1930 में साइमन कमीशन अपनी रिपोर्ट ब्रिटिश सरकार के समक्ष प्रस्तुत करता है। इन रिपोर्ट के आधार पर भारत के संवैधानिक सुधारों को लेकर तीन गोलमेज सम्मेलन का आयोजन लंदन में प्रस्तावित किया जाता है। प्रथम गोलमेज सम्मेलन 1930 में सेंट जेम्स पैलेस में आयोजन, अध्यक्षता ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड, उद्घाटन ब्रिटिश सम्राट जॉर्ज पंचम। प्रथम गोलमेज सम्मेलन नवासी प्रतिनिधियों ने भाग लिए। कांग्रेस का कोई भी प्रतिनिधि उपस्थित नहीं हुआ। सविनय अवज्ञा आंदोलन के चलते जेल में बंद थे।
प्रथम गोलमेज सम्मेलन में कौन कौन से ऐसे थे जो सम्मिलित हुए थे? तो मित्रों, इसमें सम्मिलित हुए उदारवादी दल के नेता तेज बहादुर सप्रू, मुस्लिम लीग के नेता मोहम्मद अली जिन्ना और आगा खान, हिंदू महासभा के नेता एम आर जयकर और डॉक्टर बालकृष्ण शिवराम मुंजे, दलितों के नेता डॉक्टर बी आर अंबेडकर. मांग क्या थी मित्रों? इसमें मांग थी भारत संघ का निर्माण हो, केंद्र में द्वैध शासन लागू हो और प्रांतों में पूर्ण स्वायत्तता लागू हो। प्रथम गोलमेज सम्मेलन मतभेद होने के चलते इस सम्मेलन को स्थगित करना पड़ा। गांधी इरविन समझौता या गांधी इरविन पैक्ट प्रारूप एल्बर्ट इमरसन ने दिया था पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को। इसमें दो लोगों के बीच यह सम्मेलन हुआ था, गांधी जी और लॉर्ड इरविन के मध्य। नमक कर पर, नमक पर कर समाप्त कर दिया गया था। गांधी इरविन समझौता मुख्य बिंदु, गांधी जी सविनय अवज्ञा आंदोलन को रोकेंगे, कांग्रेस द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेगी और राजनीतिक कैदियों को रिहाई जिन पर हिंसात्मक मामला नहीं है। लॉर्ड इरविन के जीवनी लेखाकार एलन कैंपबेल ने कहा था, ये समझौता गांधी जी के लिए एक सांत्वना पुरस्कार है। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन, इसमें मित्रों सबसे कम प्रतिनिधि भाग लिए थे, सिर्फ थर्टी वन। तीनों गोलमेज सम्मेलन में सबसे कम। इस सम्मेलन में कांग्रेस भी उपस्थित हुई। कांग्रेस के प्रतिनिधि के रूप में गांधी जी एस एस राजपूताना नामक जहाज से लंदन पहुंचे। गांधी जी के व्यक्तिगत आगमन पर मदन मोहन मालवीय, सरोजिनी नायडू इस सम्मेलन में उपस्थित हुए। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन उदारवादी दल के नेता तेज बहादुर सप्रू भी इसमें शामिल थे। मुस्लिम लीग के मोहम्मद अली जिन्ना सम्मिलित थे। दलितों के नेता डॉक्टर बी आर अंबेडकर द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में सम्मिलित थे। सांप्रदायिक मुद्दा डॉक्टर बी आर अंबेडकर. गांधी जी की मांग अधिराज्य का दर्जा भारत को दिया जाए, नहीं भारत को डोमिनियन स्टेटस दिया जाए। अंग्रेजों ने इस मांग को अस्वीकार कर दिया। तो मित्रों, गांधी जी सिर्फ द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में ही सम्मिलित हुए थे। गांधी जी गांधी जी ने फिर से सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया। गांधी जी को गिरफ्तार कर पूना की यरवदा जेल में बंद कर दिया गया। मित्रों, हमारा वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। फिर मिलते हैं किसी अन्य वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।